Mufti Salman Azhari के साथ क्या हुआ, उनके वकील ने सब कुछ बता दिया खुल्लम खुल्ला। तो दोस्तों, उनके चाहने वालों के लिए यह खास वीडियो जल्दी देखें और ज्यादा से ज्यादा आगे शेयर करें। आज आपके सामने Mufti Salman Azhari से जुड़ी सनसनीखेज खबर आपके सामने लेकर आए हैं। दोस्तों, Mufti Salman Azhari के वकील ने Mufti Salman Azhari के साथ क्या कुछ हुआ है उसके बारे में खुल्लम खुल्ला बातें बता दी हैं। आज उसी चीज को आप लोगों के बीच में रखने जा रहा हूं इस वीडियो में, जिसको सुनकर यकीनन बहुत सारे सवाल, बहुत सारी ऐसी चीज होंगी जो आपके दिमाग में चल रही होंगी, वह क्लियर हो जाएंगी। Mufti Salman Azhari के चाहने वालों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जैसा कि Mufti Salman Azhari साहब ने इशारों ही इशारों में यह लोगों से कहा था, अपने चाहने वालों से कहा था, आप मेरे वास्ते दुआ करें। यानी मुफ्ती साहब ने कहा था लोगों से, उनके चाहने वालों से, दीवानों से कहा था कि आप मेरे हक में दुआ करें। तो मैं भी वही बात कहूंगा दोस्तों, आप चैनल को सब्सक्राइब करना है तो करें, नहीं करना है तो नहीं करें, कोई बात नहीं है। लाइक करना है तो करें, नहीं करना तो मत कीजिएगा, तो भी कोई बात नहीं है। लेकिन मैं रिक्वेस्ट इतना करूंगा कि Mufti Salman Azhari साहब के लिए आप लोग दुआ करें, ताकि जो ये जो सख्त वक्त है, जो इम्तिहान की घड़ी उनके लिए चल रही है, अल्लाह तबारक व ताला इस इम्तिहान की घड़ी में उनको कामयाबी व कामरानी अता फरमाए। और इसी के साथ मैं आप लोगों को Mufti Salman Azhari के जो वकील हैं, जो मोडासा में हैं, उनका केस जो कोर्ट में लड़ रहे हैं, उनका जो बयान आया है, उसको मैं अपनी जुबानी आप तक पहुंचा देता हूं। दोस्तों, Mufti Salman Azhari जब मोडासा के केस में डीएसपी कार्यालय जा रहे थे तो आपने देखा था कि किस तरीके से थके थके, बुझे बुझे, रुके रुके वह लग रहे थे, यानी लंगड़ाकर चल रहे थे। चलने में ऐसा लग रहा था कि उनको बहुत ताकत लग रही है, मानो उनको ऊपर टॉर्चर किया गया हो कस्टडी में। तो दोस्तों, ये तमाम सवाल थे लोगों के, कयास थे। तो आखिर उनके साथ क्या हुआ, उनके वकील ने क्या कुछ बताया, मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले मुफ्ती सलमान साहब के वकील जो मोडासा में केस लड़ रहे हैं, जहां पर उनको SC ST का एक्ट लगा दिया गया है, यानी उन्होंने अपने बयान में यह कहा था कि आज मुसलमानों का जो मौजूदा हाल है वह दलितों से भी गया गुजरा हुआ है, इस तरीके की वह बात कहे थे। अब इसी पर उनके ऊपर SC ST का एक्ट भी लगाया गया है। अब इस पर अदालत के सामने जिराह भी हुआ, अदालत के सामने बहस भी हुई। तो जो बात तो उनके वकील साहब ने कही, उनके वकील ने यह कहा कि मुफ्ती साहब को अदालत में यह कहा गया कि आप अगर धार्मिक कार्यक्रम में गए तो आप किसी पर किसी धर्म या किसी धर्म विशेष या किसी समुदाय के लिए आप तुलना क्यों कर रहे थे, तुलनात्मक बयान क्यों दिया। तो दोस्तों, उनके डिफेंस में भी यह बात कही गई कि यह तो सच्चर रिपोर्ट में कहा गया है, जो रिपोर्ट मुसलमान के ऊपर आया हुआ था उसमें कहा गया कि मुसलमानों की मौजूदा स्थिति कैसी है अभी। बहरहाल यह आगे जाकर बहस का मुबाहिसा है कि उनके ऊपर एसटी एससी का मुकदमा फिट बैठता है या नहीं, या उनके कहने का भाव तात्पर्य कुछ और था। यह आने वाले वक्त में अदालत के सामने क्लियर होगा।
लेकिन इस पर भी तबसरा हुए हैं। आगे दोस्तों, जो लंगड़ाकर चल रहे थे उस पर उनके वकील ने यह बयान दिया है। उनके वकील ने बताया है, एक संवाददाता से बात करते हुए उन्होंने बताया कि जब यह बातें सामने आई कि कहीं उनके ऊपर टॉर्चर तो नहीं हुआ है, तो उससे पहले उन्होंने मुफ्ती साहब से पर्सनली पूछा कि क्या आपको कस्टडी में किसी तरीके से टॉर्चर किया जा रहा है, किसी तरीके से आपके साथ बदसलूकी की जा रही है? तो Mufti Salman Azhari साहब ने यह कहा कि नहीं, मेरे साथ किसी तरह की बदसलूकी नहीं की जा रही है, बल्कि यहां जो पुलिस वाले हैं मेरे से तू तड़ाक में भी बात नहीं करते, बल्कि आपसे बात करते हैं, यानी मुझे आप लगाकर यह बात करते हैं, तू तड़ाक के साथ भी बात नहीं करते। रही बात वह थके थके बुझे बुझे क्यों हैं, तो उनके बारे में यह बताया गया कि मुफ्ती साहब को बैक पेन है, यानी पीठ में दर्द है, और दर्द की वजह समझ सकते हैं कि लगातार एक जगह से दूसरी जगह पर गाड़ी में ट्रेवल कर रहे हैं, दस दस घंटे, आठ आठ घंटे। जिस तरीके से आप देखेंगे कि कच्छ और बचाव में जहां उनके ऊपर केस था, वहां की सुनवाई और हियरिंग के बाद जिस तरीके से इनको मोडासा लाया गया, तो वहां एक लंबी दूरी तय की गई और इस लंबी दूरी में दोस्तों क्या हुआ कि उनकी पीठ में उनको दर्द हो गया और उनको वहां पर डॉक्टर के पास भी ले जाया गया था, जहां उनको पेन किलर और इन सब की दवाई भी दी गई। तो वहां पर उन्होंने बताया, जब उनसे पुलिस वालों ने खाने के लिए कहा, दवाई खाने के लिए कहा, तो उन्होंने यह बताया कि वह रोजे से हैं। और इस बात का जिक्र Mufti Salman Azhari साहब ने अपने वकील साहब के साथ भी किया कि उनको तो दर्द की दवा दी गई थी, उनको अस्पताल में चेकअप भी कराया गया था और दवा खाने के लिए कहा गया, लेकिन वह रोजे से थे, इसीलिए उन्होंने दवा नहीं खाई और इसकी वजह से उनके पीठ में बहुत ज्यादा दर्द है, थकावट है। और जो सवालात की जो बौछार भरमार हो रही है, क्योंकि दोस्तों वो कस्टडी में हैं, तो पुलिस वाले आपको हजार तरीके से सवाल कराते हैं कि कहीं आप सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं, तो उसका भी एक मेंटली टॉर्चर और मेंटली थकावट होती है। लेकिन उनको फिजिकली किसी तरीके से टॉर्चर नहीं किया गया है। आगे वकील साहब ने मुफ्ती साहब के बारे में बताया कि जिस तरीके से मोडासा के अंदर उनको साढ़े चार दिनों की रिमांड में भेजा गया है, पुलिस कस्टडी में भेजा गया है, तो उनका यह कस्टडी का टाइम सत्रह तारीख साढ़े दस बजे के करीब खत्म होगा। और उनके वकील ने यह कहा कि हम लोगों ने पूरी तैयारी कर ली है, जैसा ही साढ़े दस बजे सत्रह तारीख को उनका कस्टडी समाप्त होगा, उसी दिन हम लोग एक से डेढ़ बजे के करीब अदालत में बेल का पिटीशन दायर कर देंगे और इस दौरान बात मुबाहिसा होगा, बातचीत होगी और बीस तारीख तक उम्मीद है कि उनको जमानत मिल जाएगी। और इस दौरान मुफ्ती साहब मोडासा की जो जेल है वहां पर वह रुकेंगे। इधर जब उनसे पूछा गया कि जिस तरीके से मुफ्ती साहब पर एक के बाद एक केस डाल दिया जा रहा है, यानी उनको एक जगह पर बेल मिलती है तो दूसरा केस लगा दिया जाता है, इस पर क्या आपने हाईकोर्ट का रुख करने की कोशिश की है? तो इस पर उनके वकील का कहना था कि हम लोगों की बात और वकीलों की बात जो है वो Mufti Salman Azhari साहब के बड़े भाई से चल रही है और उनकी तरफ से हम लोग मिलकर इस तरीके की चीजों को रोकने के लिए हम हाईकोर्ट का दरवाजा भी खटखटाएंगे। तो ये बात एकदम ऑथेंटिक स्रोत से निकलकर सामने आई है, जो मैंने आप लोगों के सामने रखी, जो किसी भी तरीके से झूठ और बालगाड़े चीज, डुप्लीकेट चीज में ना जाएं। और इसका पता अगर आपको करना है तो जिससे करना है, पीआरएलडी टीम है, क्या-क्या टीम है, उन तमाम चीजों से आप पता कर सकते हैं। तो ये जानकारी आप लोगों के लिए मैं आज लेकर आया था।